तो जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विवेक सिंह, फिर से आपके लिए एक नई वीडियो, एक नई जानकारी के साथ फिर से लेके आ गया हूं। और आज के इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हम लोग यह जानने वाले हैं कि बरसात के मौसम में आटा क्यों जलता है, बरसात के मौसम में चक्की से धुआं क्यों आती है, बरसात के मौसम में आटा ज़्यादा क्यों जलता है, इसके विषय में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। आशा करूंगा दोस्तों मित्रों वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें या नहीं करें, लेकिन वीडियो को लाइक करें ताकि हमें भी वीडियो बनाने में अच्छा लगे। जी हाँ मित्रों, सबसे पहला पॉइंट आप ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको पसंद आएगी तो लाइक कीजिएगा और आपको क्या पसंद नहीं आएगा comment करके ज़रूर बताइएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी चक्की पुरानी हो गया हो या हद से ज़्यादा ओल्ड हो गया हो या हद से ज़्यादा डैमेज हो गया हो, या तो उसका सॉफ्ट पुराना हो गया हो, या तो उसका जो पत्थर है क्रैक हो गया हो, या तो स्टोन टूट गया हो, कुछ भी अगर ऐसा हो तो भैया ऐसा होता है, क्योंकि हद से ज़्यादा जब साफ टूट जाता है, पुराना हो जाता है, चक्की जब ओल्ड हो जाती है तो उसमें आप कितना भी पिसाई कर दें, कितना भी टकाई कर दें, घिसाई कर दें, वो ठीक होने वाला नहीं है, क्योंकि पतला हो जाता है पत्थर, और पत्थर पतला होने के कारण उस स्थिति में वो माल नहीं पिस पाता है, जिसके कारण आटा बारीक नहीं हो पाती है, कस्टमर का शिकायत आता है, आटा जल भी जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप सेकेंड नंबर पॉइंट की बात करेंगे जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से सुनिएगा। अगर आपकी चक्की का जो पत्थर है उसका अगर नाली बंद हो जाए या तो टूट जाता है तो भी ऐसा होता है, क्योंकि ऐसा इसलिए होता है, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपकी नाली बंद हो जाए तो वहाँ से आटा बाहर नहीं जा पाती है, और जब बाहर नहीं जा पाती है तो आटा अंदर चिपक के रहती है, चिपक के रहने के कारण जब आटा चलते रहती है चलते रहती है तो आटा वहाँ पे पकड़ लेती है, पकड़ने के कारण बाहर नहीं जा पाती है, इसके लिए वहाँ पे आटा जल जाता है। और चक्की से दोस्तों धुआं भी आने लगता है, आप देखते होंगे वहाँ पे धुआं आने लगता है। जब धुआं आए तो आपको एक ही काम करना है, प्रेशर को डाउन करना है, और गेहूं अगर आप गिर रहे हैं अगर तेज़ी स्पीड से तो गेहूं को हल्का स्पीड कम कर देना है, कम स्पीड से गेहूं को गिराएं। और दोस्तों क्या करें कि जो प्रेशर है प्रेशर को कम कर दे, नहीं तो दोस्तों अंदर से चिल्फा टाइप के, चिल्फा चिल्फा टाइप के जो खल्ली होता है दोस्तों गाय को खिलाने वाला, खल्ली के टाइप के चिल्फा टाइप का बन के आपका आटा में आएगा। आप ध्यान से नोटिस किए होंगे, अगर आप कस्टमर होंगे या दोस्तों आप आटा चक्की चलाते होंगे तो आपको पता होगा, ऐसा शिकायत आता है, जो खल्ली की जगह दोस्तों चिल्फा बन के आटा में आ जाता है। दोस्तों थर्ड नंबर हम ऐसा इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आप ध्यान सुनेगा, चौथा नंबर जो मेरा कारण है। और अगर दोस्तों आपकी टकाई कमज़ोर है, अगर आप टकाई अगर खुद से नहीं करने जानते हैं तो आप एक मिस्त्री बुला लें और मिस्त्री के द्वारा टकाई करें, क्योंकि बरसात में तो टकाई सबसे हार्ड चाहिए, सबसे ज़बरदस्त चाहिए। अगर टकाई आपका कमज़ोर है दोस्तों तो पिसाई अच्छा तरह से नहीं हो पाएगी। क्योंकि बरसात में क्या होता है ना भैया कि खास करके जो गेहूं होता है, अनाज होता है, कुछ भी अगर पीस रहे हो तो हल्का दोस्तों उसमें मतलब नॉर्मल होता है, नमी होता है, क्योंकि धूप आती नहीं है तो सूख नहीं पाती है, जिसके कारण अंदर दोस्तों मॉइस्चर हो जाता है। और मॉइस्चर बनने के बाद ही दोस्तों वहाँ पर बाहर आटा नहीं आ पाती है, चिपक जाती है सॉफ्ट में। सॉफ्ट में चिपकने के बाद धुआं आता है और आटा जलता भी ज़्यादा है और सॉफ्ट होता भी नहीं है। तो ऐसा आप गलती ना करें। आप अगर हल्का अगर मान लीजिए अगर मॉइस्चर गेहूँ आ रहा है तो धीरे धीरे करके पीसे, ठीक है। और वहाँ पे पिसाई तो भैया टाइट ले ही, लेकिन आप टकाई जो है पूरा बोल्ड करें ताकि एकदम एकदम चार इंची पाँच इंची गड्ढा करें ताकि आपका पिसाई करें आपको भी मज़ा आए। दोस्तों अगला कारण आपको बताना चाहेंगे क्यों ऐसा होता है। आप वीडियो को लाइक करें, आपको क्या कुछ पसंद आ रहा है मैं comment करके जरूर बता सकते हैं। और दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं कि एक बोरी पीसने के बाद या, या एक बोरा पीसने के बाद या एक कस्टमर का गेहूं पीसने के बाद आप चक्की को खाली चलने ना दें। मेरा मतलब दोस्तों जब आपका माल ख़त्म हो जाए तो डालने में बहुत लोग को लेट होता है, जिसके कारण खाली पत्थर चलता है और खाली पत्थर राउंड होने के कारण वहाँ पे दिक्कत आएगा। तो माल जब भी ख़त्म होता है तो तुरंत वहाँ पे नेक्स्ट माल कस्टमर का डाल दे, उससे चक्की को खाली नहीं चलने दे। अगर खाली चलता है तो दिक्कत होगा दोस्तों, आपका जो चक्की का पत्थर है वो सबसे कम समय में घिस जाएगा, लंबे वक्त तक चलेगा नहीं और वहाँ पे आपका भैया शिकायत तो हंड्रेड परसेंट होगा ही होगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहें। और आपको इनमें से कौन सा बात आपको अच्छा लगा, क्या लगता है कि ऐसा क्यों होता है, सबसे पहला दोस्तों कुछ पॉइंट मुख्य जो आपको याद रखना है। टकाई एकदम बोल्ड होनी चाहिए, लाजवाब होनी चाहिए, आपका पार्ट्स पुर्जा पुराना नहीं होना चाहिए। बरसात में टकाई जमकर करें, गेहूं को ज़्यादा मॉइस्चर हो तो हल्का प्रेशर में काम कम माल देकर पिसाई करें ताकि आपका अच्छा तरह से माल पिसाई हो सके। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों मैं हूं विवेक सिंह, आप देखते हैं आपका फेवरेट चैनल। और अगला किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत बड़ा धन्यवाद।